Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 24 के अभी application form स्टार्ट नहीं हुए हैं, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने mbbs bds admission के लिए registration स्टार्ट कर दिए हैं। कर्नाटका स्टेट के registration की लास्ट डेट टेंथ ऑफ फरवरी 24 है। अभी आईपीयू के भी registration स्टार्ट हो गए हैं, यानी कि जिन कैंडिडेट ने दिल्ली के 85% state quota के तहत admission लेना है mbbs, bds, बीएमएस, bhms या फिर पैरामेडिकल course में, तो वो 31 मार्च 24 तक application form फिल कर सकते हैं। आईपीयू की लास्ट डेट है वो 31 मार्च 24 रखी गई है। आईपीयू में जो admission होता है mbbs कोर्सेज के लिए वो तीन medical कॉलेजेस के लिए होता है, यानी कि एनडीएमसी, बीएसए और ACMS medical college. ACMS medical college army trust द्वारा चलाई जाती है। ये एक private कॉलेज है जिसमें 100% सीट्स के लिए admission आईपीयू द्वारा करवाया जाता है। आईपीयू का मतलब दिल्ली state quota की इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है mbbs, bds, ayush और बीएससी नर्सिंग कोर्सेज के लिए। इसमें जो दो कॉलेजेज हैं एनडीएमसी और बीएसए, उसके 85% state quota के लिए आईपीयू द्वारा admission करवाया जाता है और 15% कोटा के लिए एमसीसी द्वारा admission करवाया जाता है। हालांकि इसके अंदर दो कॉलेजेज और आती हैं, वीएमएमसी और आरएमएल, लेकिन ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट होने के कारण इनकी सभी सीटों की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। तो इसके लिए वो कैंडिडेट eligible हैं जिन्होंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास दिल्ली स्टेट से पास कर रखी है, चाहे वो किसी भी स्टेट के रहने वाले हो। मैं आपको यहाँ एक चीज बता दूं कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं और जिन्होंने दिल्ली से इलेवेंथ ट्वेल्थ पास कर रखी है वो आईपीयू के लिए 85% seat के लिए eligible हैं, लेकिन वो जनरल कैटेगरी से ही eligible हैं। यहाँ पर रिजर्वेशन उन्हीं कैंडिडेट्स को मिलता है जो दिल्ली स्टेट के रेजिडेंशियल कैंडिडेट हैं, यानी कि दिल्ली स्टेट के रहने वाले हैं और उनके पास में ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी का सर्टिफिकेट है, वही कैंडिडेट यहाँ का रिजर्वेशन ले सकते हैं। अदर स्टेट कैंडिडेट जिन्होंने इलेवेंथ ट्वेल्थ दिल्ली से कर रखी है वो जनरल कैटेगरी में काउंट होते हैं। जो एमसीसी द्वारा counseling करवाई जाती है सेंट्रल इंस्टीट्यूट में, उनमें जरूर वो रिजर्वेशन ले सकते हैं। अदर स्टेट कैंडिडेट जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से कर रखी है, ओबीसी कैंडिडेट ओबीसी का रिजर्वेशन ले सकता है, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी सारे अपने कैटेगरी का लाभ ले सकते हैं एमसीसी की counseling में सेंट्रल इंस्टीट्यूट में, जिसके अंडर मौलाना आजाद, वीएमएमसी, यूसीएमएस, लेडी हार्डिंगे और डॉक्टर आरएमएल आते हैं इसमें। अब जो आईपीयू के registration फॉर्म है तो इसकी वेबसाइट है वो है ipu.admissions.nic.in। इसकी वेबसाइट ipu.ac.in पर जाकर के आप admission सेक्शन में जाकर के भी ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आए आप dot nic dot in पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर admission ब्रोचर दिया गया है, इस पर क्लिक करके आप यूजी, पीजी, पीएचडी का ब्रोचर देख सकते हैं। अगर आप यूजी course में admission लेना चाहते हैं, mbbs, bds, ayush में course में admission लेना चाहते हैं, तो यूजी वाले course पर क्लिक करके आप यहाँ से इंफॉर्मेशन ब्राउचर डाउनलोड करके आप इसकी पूरी कंडीशनें पढ़ सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप कैसे आपने registration करना है उसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम एक बार ब्रोचर देख लेते हैं, इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं, सीट्स देख लेते हैं कितनी है इसमें। तो इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स देखें तो फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट है और thirty first March twenty four last date रखी गई है इस फॉर्म के लिए। इसमें दो प्रकार के फॉर्म भरे जाते हैं। एक registration फॉर्म होता है जिसकी जो fees होती है वो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज होती है और उसके बाद में जब नीट का रिजल्ट आ जाता है तो counseling के लिए फॉर्म फिल किया जाता है, उसकी fees वन थाउजेंड होती है। ये दोनों अलग-अलग ही अप्लाई होते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं कि ये फॉर्म की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट मार्च twenty four है, लेकिन नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद जब एमसीसी की counseling स्टार्ट हो जाएगी उस समय इसके जो फॉर्म है वो रीओपन होते हैं, यानी कि तब भी आप फॉर्म भर सकते हैं। तो इसमें जो ऑनलाइन के लिए प्रोसीजर रहेगा counseling के लिए, स्टार्टिंग जो डेट रहेगी वो फर्स्ट ऑफ जून 24 रहेगी। इसमें ये टेंटेटिव डेट दे रखी है, लेकिन एमसीसी के registration के बाद ही इसकी counseling स्टार्ट होती है। तो ये है इसका शेड्यूल। अब जो कैंडिडेट पैरामेडिकल course में admission लेना चाहते हैं, जैसे बीएसएलपी हो गया, बीओटी हो गया, अगर इनमें admission लेना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर सीयूईटी का एग्जाम देना होता है और वो 27 अप्रैल से लेके 14 मई 24 तक है। तो अगर आप पैरामेडिकल course में admission लेना चाहते हैं तो ये एग्जाम देना जरूरी है। लेकिन अगर आप mbbs, bds में admission लेना चाहते हैं तो नीट स्कोर पर admission होता है। बीएससी नर्सिंग में भी नीट स्कोर पर admission होता है, लेकिन अगर नीट स्कोर में admission के बाद भी बीएससी नर्सिंग की सीटें वैकेंट रह जाती हैं तो फिर सीईटी के admission, सीईटी के स्कोर से admission होता है। इसमें ayush के जो बीएमएस और bhms के कॉलेज हैं उनमें भी admission नीट स्कोर पर मेरिट बेस पर होता है। अब हम एक बार देखें कौन-कौन से कॉलेज आती हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर जो mbbs की कॉलेजें हैं वो एसीएमएस आती है, डॉक्टर बीएसए आता है, एनडीएमसी आती है, वीएमएमसी आती है और अटल बिहारी जो आरएमएल है वो कॉलेजेज आती हैं। इनमें इस प्रकार से 100 सीट्स एसीएमएस में, 125 बीएसए में है, 60 seat एनडीएमसी में है, 170 वीएमएमसी में है और आरएमएल में 100 सीट्स हैं। ये जो दोनों फोर्थ और फिफ्थ सीरियल नंबर की कॉलेजें हैं वीएमएमसी और अटल बिहारी डॉक्टर आरएमएल, ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट में आते हैं। सारी सीटों की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है, लेकिन रिजर्वेशन दिल्ली स्टेट के कैंडिडेट्स को 85% ही मिलता है। इसमें bds के लिए एक कॉलेज है ईएसआईसी रोहिणी में, वो भी सेंट्रल इंस्टीट्यूट में आता है और उसकी counseling भी एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। bds की 62 सीट्स अवेलेबल हैं इसमें। बीएससी नर्सिंग के एट इंस्टीट्यूट हैं, ये आप इंस्टीट्यूट वाइज इंटेक देख सकते हैं कौन से इंस्टीट्यूट में कितने सीटें हैं इसमें। इसके बाद बीएमएस का एक कॉलेज है और एक कॉलेज bhms का है, 63 seat bhms के कॉलेज में और 75 सीट्स बीएमएस के कॉलेज में है। इनकी 15 परसेंट की counselling ACMS sorry A double A triple C द्वारा करवाई जाती है और बाकी की counseling आईपीयू द्वारा करवाई जाती है 85 परसेंट सीट्स की। आप इसमें जो पैरामेडिकल course हैं, बीपीओ हैं, बीपीटी है, बीएससी एमएलटी है, बीएसएलपी है, बीओटी है, इनकी seat इस प्रकार से हैं। तो आप अगर इनमें भी admission लेना चाहते हैं और दिल्ली से आपने इलेवन ट्वेल्थ पास कर रखी है तो इनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, इनके लिए एग्जाम देना होगा आपको। अब हम देखते हैं कि इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे। तो मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करने का प्रोसीजर बताऊंगा। कंडीशनें मैंने सारी कंडीशन जो भी है मैंने सारी आपको बता दी है, कितनी सीटें हैं, कौन कैंडिडेट इसमें admission ले सकता है, इसके बारे में जानकारी दे दी है। अब अगर आपको registration करना है इसका आईपीयू का, तो यहाँ कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में IPU registration 24 पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है, आपने पहली बार registration कर रहे हैं तो इसके बाद I agree पर क्लिक करना है। ये कंडीशनें आपने सारी रीड कर लेनी है। उसके बाद साइन अप का फॉर्म यहाँ ओपन हो जाएगा। Candidate name, father name, mother name, date of birth, gender और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देने के बाद आपने यहाँ यूजर आईडी क्रिएट करना है। अपनी तरफ से यहाँ यूजर आईडी बना सकते हैं, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड भी अपनी तरफ से क्रिएट करके यहाँ फिल करना है। सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद सबमिट करना है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने फंक्शनल देना है जो बाद तक आपके साथ रहे, क्योंकि ये बाद में भी काम आएगा, उसी पर ओटीपी आएगा। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी जो यूजर आईडी आपने क्रिएट की है वहां शो हो जाएगी, कैंडिडेट नेम शो हो जाएगा। उसके बाद click to login and complete profile पर आप क्लिक करेंगे तो इसी पेज पर वापस आ जाएंगे। यहाँ आपने यूजर आईडी डालना है जो आपने क्रिएट किया है, पासवर्ड डालना है, सिक्योरिटी पिन डालना है। साइन इन करने के बाद में आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपको एक बार प्रोफाइल फिर से क्रिएट करनी है। प्रोफाइल सेक्शन में चार प्रकार के टैब्स हैं, application form, contact detail, upload documents और व्यू फील्ड फॉर्म। यहां पर आपने जिस फॉर्म के लिए अप्लाई करना है, जिस course के लिए, मान लो mbbs के लिए अप्लाई करना है, bds के लिए, बीएमएस के लिए, इन तीन कोर्सेज के लिए अप्लाई करना है, तो अप्लाई फॉर यूजी में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलग-अलग कोर्सेज दिखाई देंगे। मैं आपको यहाँ बता दूं कि अलग-अलग course के लिए आपको अलग-अलग fees डिपॉजिट करनी पड़ेगी। प्रोफाइल आपको एक ही बार फिल करनी है। उसके बाद application form में एजुकेशनल डिटेल आपको जितनी बार आप फॉर्म अप्लाई करोगे, जितनी फॉर्म अप्लाई करोगे उसमें फिल करनी पड़ेगी। अगर आप एक सिर्फ mbbs का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एक ही बार ये सारी फिल करनी है। अब मान लो आपको mbbs का course फिल करना है तो mbbs का कोड है यहाँ पर 103, तो उस पर 103 कोड पर आप यहाँ सिक्योरिटी पिन फिल करके कंप्लीट योर पर्सनल डिटेल पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार का यहाँ आपके पास एक पॉपअप दिखाई देगा, उसमें लिखा होगा, हुआ होगा कि आपको एक कॉमन प्रोफाइल यहाँ पर फिल करनी है। उसके बाद अलग-अलग course के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन वगैरह डालनी है, डिटेल्स डालनी है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और registration fees भी आपको अलग-अलग पे करनी है। ओके पर क्लिक करेंगे, जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। application form की ये जो डिटेल आपने candidate name, father name, mother name, date of birth, gender ये डाल रखा है, ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। कैटेगरी में आप यहाँ कैटेगरी फिल कर सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि जो दिल्ली स्टेट के रहने वाले कैंडिडेट हैं उनके पास में अगर कैटेगरी सर्टिफिकेट है, जिस कैटेगरी से आते हैं EWS, SC, ST, OBC का उनके पास सर्टिफिकेट है, तो वहां वो अपने कैटेगरी को यहाँ फिल कर दे, अदरवाइज जनरल कैटेगरी यहाँ फिल कर दें। जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं जिनके पास में दिल्ली स्टेट का रिजर्वेशन के लिए सर्टिफिकेट नहीं है कैटेगरी का, तो वो यहाँ जनरल फिल करते हैं। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको फोटो और टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है। यहाँ टीसी जो लिविंग सर्टिफिकेट होता है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, वो भी यहाँ आप अपलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स नंबर यहाँ सबमिट करेंगे, सबमिट एंड प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट एंड प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है। कॉन्टैक्ट डिटेल डालने के बाद में आप यहाँ सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। एक बार फॉर्म को चेक कर लेंगे, चेक करने के बाद में सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आपका फॉर्म ये सही है, आप सोच रहे हैं कि बिल्कुल सही है, तो इसमें होम का ऑप्शन मिलेगा। इस होम के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आप वापस उसी स्टेप में, उसी टेब में आ गए, तो आपकी जो ये कॉमन प्रोफाइल है ये तैयार हो गई। अब आपने जिस course के लिए अप्लाई करना है उस course के लिए अलग-अलग करना पड़ेगा अप्लाई। तो अप्लाई फॉर यूजी पर फिर से क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इसमें जिस course के लिए अभी हमें यहाँ mbbs के लिए ही क्लिक करना है 103 कोड के लिए, तो 103 mbbs वाले पर क्लिक करके उसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक here to apply पर क्लिक करेंगे, सिक्योरिटी पिन डाल के क्लिक here to apply पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इन स्टेप्स में आपको ये फॉर्म फिल करना है। अभी registration फॉर्म का आपका जो स्टेप है वो कंप्लीटेड हो गया है। application form फिल करना है, क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है, कॉन्टैक्ट डिटेल अपलोड, ये सारी की सारी स्टेप्स आपने अभी कंप्लीट करनी है। application form पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे application form में जो आपने डिटेल फिल की है, name, father name, mother name, ये सारी की सारी यहाँ शो हो जाएगी। उसके बाद बाकी डिटेल्स आपने यहाँ डालनी है, कौन सा रीजन है आपका, इसके बाद कैटेगरी कौन सी है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, डिफेंस से हैं, इसके बाद आर्मी पर्सनल है, ये सारी डिटेल डालने के बाद में आपको एक विजुअल मार्क्स डालना है। इसके बाद में एंटी रैगिंग का आपके पास में यहाँ फॉर्म है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ एनए डाल देना है, नॉन नन अवेलेबिलिटी एनए लिख देना है। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे टेंथ की डिटेल डालनी है आपको, ट्वेल्थ की डिटेल यहाँ पर डालनी है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
इसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल में आपने जो पहले डाल रखी है वो सारी की सारी डिटेल यहाँ आ जाएगी। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करने हैं। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद प्रीव्यू एंड अपलोड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट पर यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपने एक बार फॉर्म को चेक कर लेना है पूरा। चेक करने के बाद में अगर सही है तो सबमिट पर क्लिक करना है, फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फाइनल सबमिट पर आप क्लिक करेंगे आपको registration fees पे करनी है। ये सारी स्टेप्स आपकी कंप्लीटेड दिखाई देगा। अगर registration fees कंप्लीट नहीं की है तो वो इनकम्प्लीटेड यहाँ दिखाई देगा। पे registration fees पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे नेट बैंकिंग से या फिर क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से आप अपने fees पेड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप application form अप्लाई कर सकते हैं इसका। अब एक course के लिए अप्लाई हो गया है, मैंने यहाँ पर mbbs 103 कोड के लिए अप्लाई किया है। अगर मैं यहाँ bds के लिए सॉरी बीएमएस के लिए अप्लाई करना चाहूं तो अप्लाई फॉर यूजी पर क्लिक करेंगे। अप्लाई फॉर यूजी पर क्लिक करने के बाद में बीएमएस का कोड यहाँ मिलेगा हमें। वहां पर हम बीएमएस का 154 कोड है, 154 पर क्लिक करके यहाँ बीएमएस के लिए अप्लाई कर देंगे। अगर हम यहाँ पर बीएससी नर्सिंग के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो बीएससी नर्सिंग का 115 कोड पर क्लिक करके बीएससी नर्सिंग का भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ सिक्योरिटी पिन डाल के क्लिक हेयर टू प्रोसीड पर क्लिक करके जैसे हमने पिछली बार स्टेप्स में किया है application form क्वालिफिकेशन डिटेल्स वगैरह, ये सारी स्टेप्स आपको फिल करनी है। एप्लीकेशन fees आपको फिर से उस course के लिए कंप्लीट देनी होगी। अब यहाँ पर जो माई एप्लीकेशन में जो जो एप्लीकेशन आपने यहाँ फिल की है वो यहाँ दिखाई देगी। सबसे पहले दिखाई दे रहा है mbbs के लिए 103 कोड के लिए registration कंप्लीट है, application form भी कंप्लीटेड है। registration fees मैंने पेड नहीं की तो वो यहाँ पेंडिंग दिखा रहा है। तो इस प्रकार से जिस जिस फॉर्म के लिए जिस जिस course के लिए आप अप्लाई करेंगे वो माई एप्लीकेशन में यहाँ शो हो जाएगी। तो ये एप्लीकेशन इस प्रकार से आप फिल कर सकते हैं। ये जो प्रोसीजर है वो मैंने आपको बता दिया है। एक बार समरी बता देता हूं। नीट 24 का application form अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने अपने स्टेट के लिए mbbs bds के लिए registration स्टार्ट कर दिए हैं, क्योंकि उनका यूजी सीईटी का जो एग्जाम होता है उसके साथ ही वो application form फिल करवा लेते हैं। तो कर्नाटका के साथ साथ अभी आईपीयू का भी registration स्टार्ट हो गया है। जो कैंडिडेट दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ पास हैं वो कैंडिडेट इसके लिए eligible हैं, वो वहां का state quota ले सकते हैं। अदर स्टेट कैंडिडेट जिनकी जो कैटेगरी है अपने स्टेट की कैटेगरी है वो वहां जनरल कैटेगरी फिल करेंगे। दिल्ली स्टेट में जनरल के लिए eligible है। यहाँ पर दो प्रकार की counseling होती है, एमसीसी भी counseling करवाता है और आईपीयू भी counseling करवाता है। एमसीसी जो आईपीयू के दो कॉलेज हैं वीएमएमसी और आरएमएल, उनके 100% सीट्स के लिए counseling करवाता है क्योंकि ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट में आते हैं। आईपीयू बाकी तीन कॉलेजेस के लिए counseling करवाता है, उसमें एनडीएमसी, बीएसए और एसीएमएस है। अब मैं आपको यहाँ पर एसीएमएस के लिए भी बता देता हूँ। एसीएमएस एक private इंस्टीट्यूट है जो आर्मी ट्रस्ट द्वारा रन की जाती है। इसमें 100 सीट्स हैं, उसमें 78 सीट्स आर्मी के वार्ड्स के लिए हैं। जिन बच्चों के अगर पेरेंट्स आर्मी में हैं या रिटायर्ड हो चुके हैं, वो उससे सीट्स के लिए eligible हैं 78 सीट्स के लिए। बाकी seat दिल्ली स्टेट के लिए, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए, डिफेंस के लिए, और इसमें कुछ seat है वो ऑल इंडिया के एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए भी इसमें अवेलेबल है। तो एसीएमएस में भी admission ले सकते हैं। हालांकि एसीएमएस की जो fees है वो three to four lakh near by इसकी fees रहती है पर ईयर की। तो ये एसीएमएस के लिए कंडीशनें हैं इसमें। तो जो कैंडिडेट्स दिल्ली state quota में admission लेना चाहते हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि ये फॉर्म जब नीट का रिजल्ट आ जाएगा, एमसीसी की counseling स्टार्ट हो जाएगी, उसके बाद भी रीओपन होते हैं, ऐसा देखा गया है प्रीवियस ईयर में, और प्रीवियस ईयर में ये फॉर्म रीओपन हुए हैं। तो ये जानकारी थी IPU के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। बाकी अदर स्टेट के अगर registration फॉर्म स्टार्ट होते हैं, जैसे कि कर्नाटका ने इस बार रूल चेंज किया है, तो अगर बाकी स्टेट्स भी रूल चेंज करते हैं, उनके registration फॉर्म भी अगर स्टार्ट होते हैं तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। बने रहे हमारे चैनल के साथ, मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।